Welcome to my channel friends, thanks for joining. Friends, आज के वीडियो में आप सिक्स छठी क्लास के रियाजी की फर्स्ट जो यूनिट है five point one point one, आज इस एक्सरसाइज को आप हल करना जो है वो सीख पाएंगे, जो कि फर्स्ट यूनिट की पहली मशक है। इसके सवालात को आप हल करना जो है वो सीख पाएंगे। फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसके लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा, साथ बेल और ऑल के बटन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा, क्योंकि इस पर क्लिक करने से आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट मिल सकेंगी और आप हमारी वीडियो जो है वो सबसे पहले देख पाएंगे। तो फर्स्ट जो हमारा पहला सवाल है, इसमें स्टेटमेंट आपको दी जाती है, इबारत लिखी होती है, स्टेटमेंट को पढ़ के आपने समझना होता है। तो ये आपका बेसिक तौर पर ये सेट का यूनिट है। तो सेट की कुछ डेफिनेशंस होती हैं, तारीफ़ें होती हैं, पहले उनको आपको समझने की ज़रूरत होती है, उनको समझते हुए आप सवाल को जो है वो हल कर पाते हैं। तो फर्स्ट अगर यहाँ पे स्टेटमेंट पढ़ी जाए सवाल की, तो यहाँ पे लिखा है कि बयानात में से कौन से सेट हैं और कौन से जो है वो नहीं है। यानी आपके सामने ये तकरीबन दस बयानात हैं या स्टेटमेंट है, तो इनमें से मैं तीन आपके लिए हल कर रही हूँ। तो इनमें से आपने बताना है कि इनमें से कौन सा सेट है और कौन सा सेट नहीं है। तो सेट की अगर डेफिनेशन की बात की जाए तो डेफिनेशन के हिसाब से यह है कि ऐसे किसी सेट में मौजूद अशिया या अरकान जो है वो सेट के अरकान कहलाते कहलाते हैं, और ये सेट के अरकान जो है वो वाज़ेह होते हैं। वाज़ेह से मुराद ये है कि आप उस चीज़ के हवाले से बता सकें कि ये चीज़ मौजूद है। यानी कि फर्स्ट अगर यहाँ पे पढ़ा जाए Pakistan के पांच सूबे हैं, तो हमें पता है, एक जनरल नॉलेज की बात है कि हमारे मुल्क में कितने सूबे हैं, जो कि वाज़ेह तौर पर है, पता है हमें पांच है। यानी ये चीज़ नहीं है कि हमें पता ही नहीं कि कितने सूबे हैं, यानी ये वाज़ेह तौर पर बताया गया है सिस्टम में ये चीज़ है कि पांच सूबे जो हैं वो Pakistan के हैं। तो आपने इसको बताना आया ये सेट है या नहीं। तो इसमें क्योंकि अरकान जो कहे गए हैं वो वाज़ेह हैं, यानी हमें पता है कि इसका आंसर ये होता है कि ये जो पूछी गई है उसमें ये आंसर है, यानी पांच सूबे हैं तो ये वाज़ेह हैं, तो इसका मतलब ये पांच ये सेट हैं। तो इसका आंसर पहले का होगा कि ये सेट है, ठीक है। तो नेक्स्ट जो है वो कहा गया है कि स्टेटमेंट के हिसाब से कि स्कूल के तेज़ लड़के, ठीक है। अब स्कूल में हमें पता है बहुत ज़्यादा तादाद होती है, यानी अगर तो आपके गवर्नमेंट लेवल के स्कूल हैं तो वहाँ पे बच्चे जो है वो हज़ारों की तादाद में होता है। तो मैं तो इसमें स्टेटमेंट में कहा गया कि स्कूल के तेज़ लड़के, अब हमें नहीं पता, ज़ाहिर बात है अगर तादाद की बताया जाए कि कितने लड़के हैं, यानी कोई भी इस चीज़ को वाज़ेह तौर पर नहीं बता सकता कि कितने लड़के तेज़ हैं, ठीक है। तो अब ये आया ये सेट है या नहीं, यानी क्योंकि इसमें वाज़ेह तौर पर चीज़ जो है बताई गई वो वाज़ेह नहीं होती है, यानी जब हम इस चीज़ को सर्च करते हैं या ढूंढते हैं तो इसका वाज़ेह तौर पर आपको आंसर नहीं मिलता है, ठीक है। जैसे कि पांच सूबे वाज़ेह तौर पर एक जवाब मौजूद है कि इसके पांच सूबे हैं, तो तेज़ लड़के हम एक स्कूल के नहीं बता सकते हैं, तो ये सेट नहीं होगा, ठीक है। जिसमें वाज़ेह तौर पर चीज़ों को, अरकान को नहीं बताया गया होगा तो वो आपका सेट नहीं होंगे, तो ये सेट नहीं है, ठीक है। आगे है नौ से कम कुदरती अदाद, तो ये हमें पता है जिन बच्चों ने सेट पढ़े होते हैं कुदरती अदाद आपको पता है एक से शुरू होके, यानी आपकी जो गिनती है वो आपका कुदरती अदाद का सेट कहलाता है, जिसको नेचुरल नंबर कहा जाता है। तो यहाँ स्टेटमेंट में ये हमें पता है कि कुदरती अदाद मौजूद हैं, तो इनमें से जो कुदरती अदाद है नौ से कम, नौ से कम आपको हमें पता है वो कौन से होते हैं, आठ है, सात है, छः है, यानी ये हमें वाज़ेह तौर पर चीज़ पता है कि ये मौजूद हैं। तो ये एक वाज़ेह चीज़ है जिसका आंसर आपको ज़ाहिर बात है मिल जाता है या मौजूद है, ये कह सकते हैं आप। तो इसको आप कहेंगे कि ये सेट है क्योंकि इसका आंसर वाज़ेह तौर पर मौजूद है, जो कि आपको ज़ाहिर बात है चीज़ बताने से पता चलती, वो किससे आधी चीज़ तो आपके सवाल में मौजूद मौजूद होती है। कुदरती अदाद ज़ाहिर बात है बच्चे नंबर्स को पढ़ते हैं, गिनती को पढ़ते हैं, उनको पता है कुदरती अदाद मौजूद हैं, यानी एक वाज़ेह चीज़ है। और ये बताना है कि नौ से कम है तो मौजूद हैं, वो हम ये आपके सामने मिसाल के तौर पर बता दें, वो आठ, सात, छः, नौ और एक तक जाते हैं, जो कि एक वाज़ेह अरकान है। तो इसका मतलब ये इसका आंसर सेट है, ये सेट है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर टू है स्टूडेंट, यहाँ पे अगर स्टेटमेंट पढ़ी जाए तो उन्होंने कहा है कि आपके बताए गए जो सेट हैं इनमें से कौन सा बयान दुरुस्त है और कौन सा गलत है, ठीक है। ये आपके सामने ये तकरीबन दस तक होते हैं सारे, जितने भी सवाल होंगे सब में इतने ही होंगे। ये ऑलमोस्ट आपके मारूजी टाइप के सवाल हैं या फिर आपके शॉर्ट जो टर्म के सवाल होते हैं, शॉर्ट क्वेश्चंस होते हैं, उनमें ये आ सकते हैं। तो यहाँ पे आपके सामने मैंने सिर्फ तीन लिखे हैं, बाकी आपके लिए छोड़े जा रहे हैं, यानी इसको समझ के आपने बाकी सवाल को हल करना है। पहले भी जो आपके लिए छोड़े गए हैं उनको आपने ज़ाहिर बात है समझ के। क्वेश्चन नंबर टू में है कि दिए गए बयान गलत है या दुरुस्त, ये आपने बताना है, यानी इनको समझते हुए, सेट को समझते हुए बताना है कि आया ये जो इन्होंने लिखी है दुरुस्त है या फिर गलत, यानी ये आपने आंसर खुद देना है। तो उन्होंने कहा है आपके पास दो सेट हैं, ए और बी हैं। ए में अरकान आपके क्या है, क्या है, ए ई आई ओ यू, जो कि आपके वोवल अल्फाज होते हैं, जो कि आप के जी क्लास से पढ़ते हैं बच्चे।
यानी आपके ए बी सी का एक हिस्सा है ए ई आई ओ यू, यानी ग्रामर के तौर पर ये चीज़ें सिखाई जाती हैं, ये एक अलग फैक्ट होते हैं इनके, ठीक है। वो आपके ज़ाहिर बात है टीचर्स भी आपको काफ़ी वाज़ेह तौर पर बता देते हैं। यानी ए जो है वो इसके साथ एन का, ये जहाँ होगा आपकी ग्रामर के तौर पर ए के साथ क्या आएगा, एन। अगर ई आता है तो इसके साथ किसका अल्फाज लफ्ज़ क्या इस्तेमाल होगा, एन। यानी ये पांच जब भी आपके लफ्ज़ कहीं भी आपके अल्फाज में इस्तेमाल होते हैं तो उसके साथ एन लगता है, यानी ए नहीं लगेगा, ए एन का इस्तेमाल होगा। ये आपका ग्रामर के तौर पर एक रूल है जो I think बहुत सारे बच्चों को पता होगा। तो यहाँ पे बी का ये आपके ए बी सी जी तक ये भी आप बच्चों को पता है कि A to Z A B C आपके अरकान है, ये सेट दो दे दिए गए हैं। इनमें उन्होंने कहा है जी एक में वावल अल्फाज हैं, दूसरे में ए बी सी है जो कि जेड तक है। तो उन्होंने कहा है कि ये एक अलामत ई की आपकी जाहिर होती है, इसको कहा जाता है एलिमेंट, ठीक है। अगर तो एलिमेंट या रुकन होगा, यानी रुकन है तो ये ई के साथ जाहिर किया जाता है, ठीक है। तो अलामती तौर पर कह सकते हैं हम, यानी अलामती तौर पर ई से जाहिर किया जाता है और अल्फाज में क्या लिखा जाता है, ये रुकन है। तो अगर रुकन नहीं होता है उसको ई के ऊपर, ई के ऊपर ऐसे डायगनल अलामती तौर पर इस तरह लाइन को जो है वो शो किया जाता है, यानी कट कर दिया जाता है, लकीर लगा दी जाती है, जो कि जाहिर करती है कि रुकन, रुकन इसका नहीं है, रुकन नहीं है, ठीक है। तो ये बताना है कि ये दुरुस्त है या फिर गलत। उन्होंने तो जाहिर बात है आपके जो इंग्लिश में लिखा गया है कि ए, यानी ई किसको जाहिर करता है, एलिमेंट। एलिमेंट से मुराद जो सेट ए है, ठीक है। आपने इसको स्टेटमेंट को समझना है कि क्या चीज़ पूछी गई है। उन्होंने कहा कि ए जो आपका सेट है इसमें रुकन, ई से मुराद रुकन या फिर एलिमेंट है ए। उन्होंने कहा ए में, ए जो आपका सेट है उसमें स्मॉल ए जो है वो मौजूद है। तो आपने बताना है आया ये दुरुस्त है या फिर गलत, यानी ये रुकन है या नहीं, या एलिमेंट है या नहीं। तो ये ए का रुकन ए है, ये अगर आप गौर करें ए के अंदर छोटा ए या स्मॉल लेटर जो है वो मौजूद है, तो ये क्या होगा, दुरुस्त है। ये स्टेटमेंट उनकी क्या है, दुरुस्त है, ठीक है। ये इनका दुरुस्त है, यानी जो आपको लफ्ज़ कहा गया दुरुस्त का है तो वो लिख दें, टिक का कहा है तो टिक कर दें, ठीक है। जो भी मीडियम हो, जो भी अलामती तौर पर जाहिर करने के लिए कहा जाएगा वो आप लिखेंगे। तो यहाँ पे बताना दुरुस्त और गलत, तो यहाँ पे ये दुरुस्त है, ठीक है। आगे चलें, बी रुकन है ए का, यानी ए जो सेट है उसका एलिमेंट बी है, यानी बी का ये रुकन है, तो बी ये आपके पास उसके अंदर स्मॉल बी है, तो इसका मतलब ये भी क्या हो गया आपकी दुरुस्त है, ठीक है। आगे चलें, इसमें कहा गया कि सी जो है वो मौजूद नहीं है या एलिमेंट नहीं है बी का, तो आपने चेक करना है कि आया ये, ये जिस तरह आप कह सकते हैं कि कोई सवाल पूछ रहा है कि आया ये चीज़ है या नहीं, ये आपका सवाल है जो कि आपकी बुक में आपकी मशक में पूछा जा रहा है कि सी रुकन नहीं है बी सेट का, यानी बी सेट में सी मौजूद नहीं है, तो आपने चेक करना है, ठीक है, यानी आपने तस्दीक करनी है इस बात की कि आया ये है या नहीं। आपने बी का सेट देखा, उसमें सी मौजूद है, उन्होंने कहा जी सेट रुकन जो है वो नहीं है, हालांकि अगर हमने चेक जब किया इसको तो इसका रुकन है, तो आपने बताना है कि वो गलत है या फिर सही है, तो आपने बताना है कि नहीं जी ये गलत है, ठीक है, ये तो रुकन है, इसलिए जो आप कह रहे हैं ये चीज़ क्या है, गलत है। नेक्स्ट आपका सवाल है, खाली जगह को आपने ई या फिर ई रुकन नहीं है, ठीक है, एलिमेंट नहीं है, नॉट एलिमेंट या फिर एलिमेंट, रुकन है या नहीं, इसको अलामती तौर पर आपने खाली जगह को पुर करना है। ये आपकी खाली जगह है तो यहाँ पे अलामत आपने लिखनी है कि कौन सी आती है, ठीक है। ये आपका पहला ही सवाल है, यानी आपने सेट बताना है, जो कि मेथड आप पहले भी सीख चुके हैं पिछले सवाल में कि रुकन कब होता है और रुकन कब नहीं होता है, जिसको अलामती तौर पर ई और ये इस तरह ई के ऊपर लकीर लगा, ई के ऊपर कट की अलामत जो है वो लगा दी जाती है, तो ये आपके रुकन नहीं को जाहिर करती है। उन्होंने कहा है दो तीन में ए जो है वो रुकन है, ठीक है, रुकन है या नहीं, तो यहाँ पे आपने लिखना है अलामती तौर पर कि ये ई आएगा या फिर ई के ऊपर कट आएगा। उन्होंने कहा दो और तीन में ए मौजूद है तो ये इसका रुकन है, तो ये रुकन है या नहीं ये आपने सोचना है, ठीक है। आप साथ साथ सोचा करें कि आया क्या आंसर आता है, यानी मेरे सो, मेरे लिखने से पहले आप सोचा करें। तो ए इसका अगर दो और तीन इसके अरकान है तो जाहिर बात है एक तो इसमें है ही नहीं, तो यहाँ पे क्या आएगा, ई के ऊपर आपने कट लगा देना है, ई के ऊपर जब कट लग जाएगा यानी ये इसका रुकन नहीं है, अलामती तौर पर ये खाली जगह में आएगा। इन्होंने कहा ए बी सी में बी जो है वो रुकन है या नहीं, तो जाहिर बात है अगर रुकन होगा तो वो किस किससे जाहिर किया जाता है, ई से, जो नहीं होता उसको आपने ई के ऊपर कट लगा देना है। तो आगे स्टेटमेंट है, बाकी आपके लिए छोड़ी जा रही वो आप सोचना और फिर समझ के लिखना। बस्ते में मौजूद जो अशियाँ हैं उनमें कापी मौजूद होती है, ये तो हर बच्चे को पता है, तो आपने रियाजी की ज़ुबान में बताना है कि ये इसका रुकन है या नहीं। तो हम ई लगाएंगे या ई के ऊपर कट लगाएंगे, ई लगाएंगे, यानी ये इसका रुकन है, इसका एलिमेंट है, यानी बैग के अंदर कापी हर बच्चे के मौजूद होती है, तो ये वाज़ेह तौर पर हमें आंसर इसका पता है, तो इसलिए इसको ई से जाहिर किया जाता है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर फोर है, यहाँ पे भी सेम वही आपने लिखना है।
ई, ठीक है, वो ई के ऊपर कट लगाना है, यानी ये किसको जाहिर करता है, रुकन का। यानी यही अभी तक बात हुई है, यानी आपके जितने भी पिछले सवाल हैं इनमें यही बात हुई है कि अगर तो रुकन होगा तो उसको ई से जाहिर किया जाता है, अगर नहीं होगा तो उसको ई के ऊपर कट लगा के अलामती तौर पर जाहिर किया जाता है। ये भी ऑलमोस्ट आपके दस सवाल हैं, तो मैं आपके लिए दो कर रही हूँ, यानी अगर आप दो के मेथड को अच्छे तरीके से सीख लेते हैं, बाकी आप खुद भी कर लेते हैं। तो ऊपर स्टेटमेंट अगर पढ़ी जाए तो उन्होंने कहा है कि बयानात को अलामती तौर पर लिखें, यानी जो आपके पास सामने स्टेटमेंट लिखी गई है इनको आपने अलामत, यानी ये जो लिखी गई ये अलामत है, ये उन्होंने सवाल जो है वो आपको अब अल्फाज में पूछा है और इसको आपने अलामत में लिखना है। उन्होंने कहा ए सेट है डब्ल्यू का, तो इसका मतलब ओ पहले आएगा, ये क्योंकि रुकन है तो रुकन अलामती तौर पर किस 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 तरह जाहिर किया जाता है, वो ई से जाहिर किया जाता है और साथ आप डब्ल्यू लिख देते हैं, ये इसका आंसर होगा। ठीक है, इसी तरह आगे चलें तो एफ रुकन नहीं है, ठीक है, एफ का रुकन आम, आम जो है वो सेट एफ का रुकन नहीं है, इसका मतलब सेट आपका नाम क्या है वो पहले लिखा जाता है, सेट आपका पहले लिखा जाएगा, रुकन बाद में। एफ आपका सेट है और इसको अलामती तौर पर क्या लिखना है, ई लिखें और ऊपर कट लगा दें तो ये अलामती तौर पर जाहिर करता है कि करता है कि आपका रुकन ये नहीं है, यानी सेट का रुकन नहीं है, आम इसका रुकन जो है वो नहीं है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर फाइव है, यहाँ पे आपने बताना है कि स्टेटमेंट अगर आपके लिए पढ़ी जाए तो कौन सा मजमुआ सेट है, सेट नहीं है और क्यों नहीं है। ठीक है, इसकी वजह भी साथ बतानी है कि ये सेट क्यों नहीं है। ठीक है, आपके सामने ये तीन लिखे हैं, ये ऑलमोस्ट आपके दस से भी ज़्यादा सवाल हैं, लेकिन मैं आपके लिए तीन कर रही हूँ, तो आप इनको समझ के बाकी आप खुद ट्राई कीजिएगा। ठीक है, तो यहाँ पे लिखा गया है ए के अरकान क्या है, बी ए एन के, तो ये सेट है। ठीक है, यानी अगर आप डेफिनेशन के हिसाब से चलते हैं तो ये कहा जाता है कि सेट के अंदर जो अरकान होते हैं ए, ये बी ए एन के, यानी ये अरकान होने चाहिए लेकिन मुख्तलिफ होने चाहिए, यानी रिपीट नहीं होना चाहिए, सारे मुख्तलिफ हों तो वो आपके सेट होते हैं, लेकिन अगला सेट नहीं बनता, वजह इसमें रिपीट है, एल और एल जो है वो दो दफ़ा आ रहा है। ठीक है, रिपीट जिसमें रुकन ना हो, अरकान ना हो, एलिमेंट रिपीट ना हो, ठीक है, तो वो सेट नहीं होता, यही इसकी वजह है। वजह इसमें ये रिपीट हो रहे हैं तो इसलिए ये सेट में नहीं आता है डेफिनेशन के हिसाब से। तो लड़के, स्कूल के बड़े लड़के, ठीक है, इनका सेट, ये सेट है या नहीं, क्योंकि इसमें भी हमें वाज़ेह तौर पर इसका आंसर नहीं मिलता, क्योंकि स्कूल के बड़े लड़के, क्योंकि पूरे स्कूल में कोई भी नहीं बता सकता है कि कितने बड़े लड़के हैं, तो ये वाज़ेह सेट नहीं होगा, तो ये भी सेट आपका नहीं है। ठीक है, जो कि आपका फाइनल आंसर होगा। बाकी आपके लिए सवाल छोड़े जा रहे हैं, आप खुद हल करने की कोशिश कीजिएगा। यानी स्टेटमेंट को समझना होता है कि आया इसमें अरकान वाज़ेह है या नहीं। अगर वाज़ेह ना हो, जैसे कि बड़े लड़के नहीं पता होते स्कूल में, इसी तरह यहाँ पे जब रिपीट भी कोई रुकन आ जाए तो इस सूरत में भी, इस सूरत में भी ये सेट जो है वो नहीं होता है और यही इसकी वजह है। तो नेक्स्ट अगर बात की जाए क्वेश्चन नंबर सिक्स, छठा सवाल जो है आपका, वहाँ पे लिखा गया कि अरकान लिखें, ठीक है। यहाँ पे ये अरकान लिखे होते थे बी ए सी एन और के, ये आपके रियाजी में इनको क्या कहा जाता है, अरकान या फिर एलिमेंट कहा जाता है, ठीक है। उर्दू में आप अरकान कहते हैं, इंग्लिश में एलिमेंट कहा जाता है। तो इन्होंने कहा है सवाल में कि आपने अरकान लिखने हैं। तो पहला आपके पास है, ये भी ऑलमोस्ट आपके टेन यानी ऑलमोस्ट आपके छः सवाल हैं, तो छः के दस दस आगे सवाल बनते हैं, तो ये ऑलमोस्ट सिक्सटी सवाल बनते हैं जो कि एक मारूजी टाइप के सवाल हैं आपके, शॉर्ट जो सवाल होते हैं, ठीक है, मुख्तसर जो सवाल होते हैं, सवालात हैं आपके, वो आपके इनमें से बनते हैं, ठीक है। तो आपने स्टेटमेंट को जिस समझना होता है तो सिर्फ आपके दो अल्फाज में आपका अलामती तौर पर यानी रुकन है या नहीं, या ऐसे लिखा और आपके आंसर आ जाता है। ई रुकन है तो ई लिख दें, ठीक है, जो भी आए सवाल के हिसाब से उसके मुताबिक आपने जवाब लिखना होता है। तो यहाँ पे आपने क्या लिखना है, अरकान आपने खुद लिखने, उन्होंने लफ्ज़ों में दे दिया हुआ, आपने अरकान खुद लिखने हैं। अब यहाँ पे मैं पहला कर रही हूँ आखिरी चार महीने। उन्होंने कहा है सवाल पूछने वालों ने या बुक वाले ने कि आखिरी चार महीने क्या हैं, ठीक है। ये भी हमें वाज़ेह तौर पर पता है क्योंकि आप के जी यानी फर्स्ट जो आपकी क्लास है, पहली दूसरी जमात से ये ये चीज़ें आप सीख रहे होते हैं कि आखिरी चार महीने का सेट, महीने हमें पता है कितने होते हैं, छः सॉरी बारह होते हैं। तो बारह में से उन्होंने कहा जो आखिरी चार हैं, तो आखिरी चार I think बच्चों को ज़्यादातर पता होता है, इन्हीं में आपके एग्ज़ाम भी हो रहे होते हैं, छुट्टियों के बाद के ये बनते हैं, वो है सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, जो कि साल के आखिरी बनते हैं। सितंबर है, ठीक है, आखिरी चार, अक्टूबर होता है, ठीक है, ये आप सोच लेना कि कैसे बनते हैं। अक्टूबर आता है, फिर नवंबर, ठीक है, फिर दिसंबर, यानी साल के जो चार आखिरी चार है ना वो बताने, वो ये चार हैं, ठीक है। इसी तरह आगे चलें, हफ्ते के सात दिनों का सेट, ठीक है। आगे, आगे इन्होंने कहा है कि आपने, ये पहला सवाल है आपका, ठीक है, दस हैं तो मैं आपके लिए दो तीन कर रही हूँ। हफ्ते के सात दिनों का दिनों का सेट, ठीक है, वो भी आप सीख रहे होते हैं, शुरू की क्लासेस में ही सीखा होता है। सबसे पहले आपका क्या आता है, सोमवार, ठीक है। अगर आप इंग्लिश मीडियम का कर रहे हैं तो ज़ाहिर बात है वो भी आपने सीखा होता है, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, ठीक है, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, संडे, यानी जो भी आपका मीडियम है उसी के हिसाब से आप लिखोगे। अब मैं उर्दू मीडियम की बुक मेरे पास क्योंकि रेफरेंस के तौर पर है तो ये मैं उर्दू में आंसर लिख रही हूँ, तो आपका अगर इंग्लिश मीडियम है तो आप उसके हिसाब से लिख सकते हैं। सोमवार, ये बच्चे जो है वो छोटी क्लासेस में सीखते हैं, थर्ड क्लास में, फोर फिफ्थ में सीखते हैं। तो सोमवार मंगल के बाद क्या आता है, बुध आता है, या फिर हमें खुद भी पता होता है क्योंकि हम जब अपनी ज़िंदगी को जी रहे होते हैं तो स्कूल के डेज़ में तो I think rose date लिखी जाती है, दिन लिखा जाता है कॉपी पर, तो ये आपको वैसे ज़ुबानी पता होते हैं। सोमवार मंगल बुध है, ठीक है। ये सिर्फ आपको रियाजी की ज़ुबान में पूछे गए हैं, ठीक है। बाकी आम ज़िंदगी से ही सवाल होते हैं, लेकिन आपके ज़ाहिर बात है आम ज़िंदगी से ही चीज़ों को पूछा जाता है, लेकिन ये आपको रियाजी की ज़ुबान में लिखना है, ठीक है। सोमवार मंगल बुध है, फिर जुमा, ठीक है, आगे जगह तो मैं नीचे लिख रही हूँ, जुमा, हफ्ता और इतवार, ठीक है। ये आपके सात दिनों का सेट है। तो नेक्स्ट आपके लिए छोड़े जा रहे हैं, वैसे मैं आपके लिए पढ़ देती हूँ। यहाँ पे लिखा गया है कि Pakistan के झंडे में मौजूद रंगों का सेट, ठीक है, वो आपको पता है सफ़ेद और सब्ज़ रंग होता है, जो कि वाज़ेह तौर पर एक आंसर है जो हमें पता है, और इसी हिसाब से ये सेट बनता भी है। तो नेक्स्ट है Pakistan के पंजाब के पांच दरियाओं का सेट, जो कि ये भी आप सीखते हो, सिंध है, जहलम, जहलम है, चनाब है, ठीक है, रावी, ये आपके जो है वो दरियाओं के नाम बनते हैं। यानी जिस तरह का आपका सवाल होगा उसी के हिसाब से आपने आंसर देना है। तो ये आपके बिल्कुल आम ज़िंदगी से ही लिए जाते सवाल हैं, और ज़ाहिर बात है उनको आपने रियाजी की टर्म के हिसाब से, रियाजी के फार्मूलों के हिसाब से जब वो आंसर लिखना होता है। तो यहाँ पे क्योंकि ये सेट की ज़ुबान में पूछे जा रहे हैं तो आपने सेट लिख देने, वो कोमा लगा के लिखे जाते हैं, तो आपका फाइनल आंसर होगा। होप स्टूडेंट आज की एक्सरसाइज आपके लिए समझना आसान हुआ आपके लिए। अगर आपके लिए ये वीडियो जो है वो हेल्पफुल रही है, आपके लिए मददगार साबित हुई है, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। अगर आप यहाँ पे कोई स्टूडेंट हैं तो अपने फेलो स्टूडेंट के साथ, कोई टीचर हैं, पेरेंट्स हैं, तो आगे अपने फ्रेंड्स और कोलीग्स के साथ मेरी वीडियो को लाजमी शेयर कीजिएगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट की हेल्प हो सके और बच्चे जो हैं वो रियाजी में ज़ाहिर बात है अच्छे नंबरों से पास हो सकें। और अगर आपको मेरे मेथड के हवाले से कोई आपको कमी लगती है तो आप प्लीज़ कमेंट में मुझे बता सकते हैं, ताकि ताकि मैं अपनी मिस्टेक को, जो गलतियां उनको दूर करके आपके लिए वीडियो को ज़्यादा अच्छे तरीके से बना सकूं। लाजमी आप अपनी कमेंट में लिखकर जो भी आपकी राय हो उसको कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया।